हेलो मैं हूँ रश्मी और आपका फिर से स्वागत है मेरे ट्रैवल ब्लॉग में आज मैं आपको पटना तेजस राजधानी एक्सप्रेस का फर्स्ट क्लास AC का व्यू दिखाऊंगी और हाँ अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो फटा फट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आप मेरे ट्रैवल विडियो को मिस ना करें इस जन्नी में मैंने पटना तेजस राजधानी एक्सप्रेस में कुब बूप कराया है तो चलिए देखते है इस नए नवेली तेजस राजधानी एक्सप्रेस का फूल व्यू और हम लोग पहुँच गए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन एंट्री गेट के पास नई दिल्ली रेलवे स्टेशन का दो गेट है एक पहाड गंज के गेट और एक है अजमीरी गेट और ये देखो कितना बड़ा पंखा मुझे लगा स्रिफ सोख के लिए रखा है लेकिन नहीं इससे बहुत अच्छी हावा आती है और हम लोग जा रहे हैं प्लैटफोर्म की तरफ उसने ब्लॉग ही नहीं बनाना है ट्रेंड को भी पकड़ना है इसलिए जल्दी जल्दी जा रहे है और ये पहुच गए हम लोग अपने प्लैटफोर्म हम लोगों ने पठना तेजस राजधानी एक्सप्रेस में कुपूख रहा है और ये आ गई नए नवेली तेजस राजधानी एक्सप्रेस जिसका हम लोगों बहुत हा इंतजार इसको लोग पठणा राज धागी एक्सप्रेस कते हैं तो कुछ लोग इसको तेज़ज राज धागी एक्सप्रेस कते हैं बीले कलर में तो ये एक तरफ सुरज मुखी की तरफ बहुत ही आउसम लगते हैं इस ट्रेन का इंखास पाथ है कि सारा दर्वाजा गाट भीया ही कंट्रूल करते हैं और जब तक सारा दर्वाजा बंद नहीं होगा तब तक ट्रेन नहीं चलती और ये ट्रेन आई भी है तो सारे दर्वाजे बंद है गाट भीया ने बंद करके रखा है यह नई दिल्ली से पांच बच के दस पनेट में चलती है और बस से बारे घंटा में ही पटना पहुचा देती है अब तो सारे राजधानी कोचेस का किस्मत बदलने वाला है सब में नया तेज़स कोच लगने वाला है और रेल्वे वाले को उमीद है कि इसे बहुत पसंजर उन्हें मिलेंगे तेज़स कोच को तो स्मार्ट कोच इसके नाम पे बोला जाता है क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छा अच्छा फैसलिटी है पट्रा तेज़स राजधानी एक्सप्रेस एक सितम्बर दोहजार इकिस दे चालू हुआ है लोग तो बहुत इंज्जॉय कर रहे हैं इस ट्रेन के जर्नी को मुझे भी उम्मीद है कि मुझे भी बहुत मज़ा आने वाला है अब ट्रेन चलने को तैयार है और ये अंकल फाइनल सिक्यूरिटी चेक कर रहे है अब तुम्हें अपनी कोच की तरफ जा रहे हो पता लगे दर्वाजा बंत हो जाएगा और मैं बार ही रह जाओ और मेरी ट्रेन चुट जाए अब हम फस्ट एसी कोच की तरफ जा रहे है और थेंग ओड हम लोग टाइम पे पहुँच गए फस्ट एसी और मैं अपने कूप की तरफ जा रहे हूँ बहुत मज़ा आने वाला है और ये और ये और ये मेरा कूप तो नहीं है ये तो कैविन में आ गई चलो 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 कूप के तरफ चलते हैं और ये रहा मेरा कूप इसे मैं ठीक से सनिटाइज कर ली और बोलिसान भी आप बैठ सकती है ये मैं थोड़ा सा इंसाइड व्यू दिखा देती हूँ अपने ये तेजस राजधानी एक्सप्रेस का लोग इसको कपल रूम बोलते हैं कोई प्राइबेट रूम बोलता है कुछ भी बोल लो ये है तो ये कूप ही अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो मेरे वीडियो को फटा फट लाइक कर दीजिए और ये स्टेप्स है उपर वाले सीट में जाने के लिए ये कुंडी लौक हो जाता है अच्छे से फिर आप मजे से अंदर रहो कोई डिश्टब नहीं बहार से ये कुंडी लगा लो आप और ये खास बात है तेजस राजधानी एक्सप्रेस में कटन दिए है जो की राजधानी एक्सप्रेस में नहीं था कोवीट की वज़े से बट तेजस एक्सप्रेस राजधानी में कर्टेन हमें दिया है तो फुल मज़ा आने वाला है बिल्कुल प्राइविसी का ध्यान है और ये मैं और सानवी थोड़ा सेलफी ले रहे हैं इस तरह नए तेजस में प्राइविसी का पूरा ध्यान रखा गया है और यहाँ पे आपको हर सीट में लाइट, स्मॉक डिटेक्टर, रूम फ्रेशनर, नाइट, लाइट, सारे चीज का इंतिजाम है ये है रूम फ्रेशनर जो थोड़ी थोड़ी देर में रूम को फ्रेश करेगा और इसमें कुंडी लगा दो तो बिल्कुल होटल रूम की तरफ बिल्कुल सेफ हो जाता है और यहाँ पर एक टेबिल रखा है जिसको आप निकाल के खाना खा सकते हैं उसमें लेप्टॉप से काम कर सकते हैं चलिए मैं आपको कोरिडोर का व्यू दिखाती हूँ सांदार पेंटिंग लगा हुआ है इस तेजस एक्सप्रेस में जो राज़दानी एक्सप्रेस में देखने को नहीं मिला था बहुत बहुत ही खुबसूरत खुबसूरत पेंटिंग लगे है सारे बिहार से रिलेटेड पेंटिंग है टूरिजम को बढ़ावा देने के लिए इस पेंटिंग को लगाया है यहाँ पे और यह देखो कोरिडोर के विंडोस में ब्लाइंड लगा हुआ है हर कोच में LCD डिस्पले लगा हुआ रहता है जिसमें पैसेंजर का अनॉंसमेंट, ट्रेन का स्टेटस, टाइम पहुँचने का डिले का सब जनकारी दिया रहता है इसमें CCTV कैमराज भी लगा हुआ है, जो नाइड विजन होता है जो अंधेरे में भी किलियर फोटो खीच लेगा, सब पता चलेगा गाड को और यह है बातरूम, अगर आपको गरम पानी जनाना है, तो सावर ले लिजए, गरम पानी तेजस एक्सप्रेस में आपको मिलेगा इसके बातरूम में तो A1 फैसलिटी है इसके टोइलेट में वाटर लेवल इंडिकेटर लगा हुआ है और वहाँ पे स्मोग डिटेक्टर भी लगा है, तो जो बीडी और सिक्रेट फोगते हैं, तो जरा ध्यान रखे अभी नया नया ड्रेन है, इसलिए चका चक टोइलेट है, देख रहे वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू और फूल जरने देखने के लिए पाट्टू का वेट करिए